हेलो फ्रेंड्स, India में सीएनजी गाड़ियाँ कितनी हैं, कौन सी कंपनी की कौन सी गाड़ी आ रही है अभी मार्केट में जो कि हम ले सकते हैं, क्योंकि पेट्रोल की प्राइस इतनी ज़्यादा हो चुकी है ना, और बिल्कुल प्राइस भी मेंटेन है बिल्कुल, क्योंकि इसके प्राइस कम नहीं हो रहे बल्कि बढ़ ही रहे हैं। और इतना महंगा पेट्रोल होने के बावजूद, क्योंकि अगर अब मैं जयपुर राजस्थान की बात करूँ तो यहाँ पर एक सौ हो चुका है पेट्रोल, ठीक है, और अलग अलग सिटी के अंदर थोड़ा सा वेरिएशन देखने को मिल सकता है आपको। तो इसी वजह से जो है अब अगर इलेक्ट्रिक गाड़ी की ओर जाते हो आप तो वहाँ पर जो है गाड़ियाँ बहुत महंगी आ रही हैं, क्योंकि जहाँ पर पाँच लाख की अगर पेट्रोल की गाड़ी आती है तो वो सात लाख आठ लाख की आई, और आठ लाख की अगर आप पेट्रोल की गाड़ी सोच रहे हो उसी को इलेक्ट्रिक की लेने की सोचोगे तो आपको चौदह पंद्रह लाख रुपए देने पड़ेंगे, ठीक है। तो इसलिए इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ महंगी है। अब दूसरा ऑप्शन हमारे पास आ जाता है सीएनजी गाड़ियों का। तो सीएनजी गाड़ियाँ तो बहुत सारी है मार्केट में, तो मैं आपको बताऊंगा कि मारुति की कितनी गाड़ियाँ हैं जो कि हमारे लिए सही बजट में फिट हो रही हो, हुंडई की कितनी है, टाटा की कितनी है, इस तरह की सभी कंपनियों की बात करेंगे, कौन सा मॉडल है और कितने की आ रही है, ऑन रोड प्राइस क्या है। तो मैं ऑन रोड प्राइस दिल्ली का लूंगा यहाँ पे, क्योंकि दिल्ली सेंटर में है और सब अपने अपने स्टेट के हिसाब से थोड़ा सा वेरिएशन वहां पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो बात कर लेते हैं सबसे पहले मारुति की गाड़ियां जो कि कौन कौन सी मॉडल के अंदर है और कौन कौन सी गाड़ियां हैं। तो यहां पर बात करेंगे सबसे पहले, सबसे पहले जो डिमांडिंग गाड़ी है वो सबसे ज्यादा सेवन सीटर के अंदर मारुति अर्टिगा है। बिल्कुल इसके अंदर जो है दो मॉडल आते हैं, मारुति अर्टिगा का एम टूर आता है और एक नॉर्मल गाड़ी फैमिली के लिए जो आती है। लुकिंग बहुत जबरदस्त है, इस पर मैं वीडियो भी बना चुका हूँ, ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा इसका वीडियो, ठीक है। जबरदस्त लुकिंग है क्योंकि एक्सएल सिक्स जो है ना नेक्सा की सेम प्लेटफॉर्म पे बनी हुई है और लुकिंग में सेम सेम जैसी है, हल्की फुल्की थोड़ा सा डिफरेंस है, बाकी सेम है। लुकिंग बहुत जबरदस्त, पहले वाली अर्टिगा से कहीं ज़्यादा इंप्रूवमेंट है, लेकिन दो हज़ार बाईस की नहीं है, ये दो हज़ार इक्कीस का ही मॉडल है, क्योंकि अभी तक नया इसका आएगा, अभी आया नहीं है, लेकिन वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। अभी भी लोग जो है डिमांडिंग है और इसकी छः महीने की वेटिंग है अर्टिगा की गाड़ी की। तो इसकी बात कर लेते हैं एक्स शोरूम की। तो दिल्ली एक्स शोरूम के अंदर बात करें तो आठ लाख बारह हज़ार रुपये से स्टार्ट होती है और दस लाख पिचासी हज़ार रुपये के बीच में जाती है। यानी कि अगर इसका मॉडल एक ही आता है सीएनजी के अंदर वी एक्स आई मॉडल, तो वो आपको पड़ जाता है दिल्ली, जयपुर राजस्थान की बात करूँ तो ग्यारह साढ़े ग्यारह के आसपास आ जाता है, और इसके आसपास की रेट जो है ग्यारह और बारह के बीच में आपको आपके हर स्टेट के अंदर, हर जिले के अंदर ईजिली मिल जाएगी। माइलेज काफ़ी ज़बरदस्त है। अगर इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताऊँ तो छब्बीस के एम के जी का ये माइलेज देगी सीएनजी के अंदर, और चौदह सौ बासठ सीसी का इंजन है और सेवन सीटर गाड़ी है, ठीक है, आपको देखने को मिल रही है। वहीं पर अगर दूसरी गाड़ी की ओर बात करें, मारुति डिजायर की बात करेंगे, यहाँ पर मारुति डिजायर जो है छः लाख नौ हज़ार रुपये से लेकर के नौ लाख बारह हज़ार रुपये एक्स शोरूम दिल्ली के अंदर मिलती है, और ये भी इकतीस पॉइंट बारह के एम के जी यानी एक किलो सी एन जी के अंदर इकतीस का माइलेज देगी, और वो है ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी, लगभग बारह सौ सीसी का इंजन है इसमें, फाइव सीटर गाड़ी है बिल्कुल। और इसके अंदर दो वेरिएंट आते हैं, यहाँ पर मैं आपको बता दूं दो वेरिएंट के अंदर बात करेंगे अपन, यहाँ पर तो Z X I C N G मिल जाता है और दूसरा मिल जाता है इसके अंदर V X I C N G, दो मॉडल के अंदर अवेलेबल है मारुति स्विफ्ट, ठीक है। वहीं पर अगर बात करें नेक्स्ट गाड़ी की तो यहाँ पर मिल जाती है मारुति की वैगनार। वैगनार के अंदर नया अपडेट भी आया है जिसका वीडियो आपको जल्द मिल जाएगा हमारे इसी चैनल पे। तो इसके अंदर मैं बता दूं कि आपको पाँच लाख उनचालीस हज़ार रुपये से स्टार्ट है ये गाड़ी और सात लाख दस हज़ार रुपये इसके बीच में आएगी, पाँच उनचालीस से लेकर के और सात दस के बीच में ये एक्स शोरूम है। इसके अंदर आर टी ओ।
और इंश्योरेंस जोड़ने के बाद में आप बढ़ा सकते हैं अपने अपने स्टेट और ज़िले के हिसाब से जो है अलग अलग प्राइस निकल के आएगी। ये दिल्ली एक्स शोरूम की बात कर रहा हूँ। ये जो गाड़ी का माइलेज है इसका चौंतीस का माइलेज मिल जाता है यहाँ पर और उन्नीस नौ सौ अट्ठानवे सीसी का इंजन है इसका, यानी कि एक हज़ार सीसी का इंजन है। फाइव सीटर है, पिकअप ज़बरदस्त है, लुकिंग भी काफ़ी अच्छी है वैगनार की, क्योंकि वैगनार आपने देखी नहीं होगी, बिल्कुल एक मिनी एसयूवी टाइप में लगती है, पीछे से काफ़ी ज़बरदस्त लुक लगता है इसका। ये भी एक अच्छी गाड़ी है, फैमिली के हिसाब से आप इसको भी रख सकते हैं बिल्कुल। और चौंतीस का माइलेज देती है एक किलो सीएनजी के अंदर। तो सीएनजी का प्राइस आप देख सकते हो पचपन से सत्तर के बीच में लगभग लगभग यही है सभी जगह का। और आराम से आप जो है इसके अंदर चौंतीस का माइलेज निकालते हो तो मुश्किल से दो या ढाई रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से आती है। और सीएनजी के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाए हुए हैं काफ़ी सारे, आप मेरे चैनल पर जा सकते हो, वहाँ पर मैंने बताया हुआ है कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए, सीएनजी लेनी चाहिए, पेट्रोल लेनी चाहिए, डीजल लेनी चाहिए या फिर इलेक्ट्रिक लेनी चाहिए, सभी के बारे में बताया है। सीएनजी कैसे लगता है, कौन सी किट लगवानी चाहिए, सभी के बारे में मैंने वीडियो बनाया है, वो भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट गाड़ी की बात कर लेते हैं अपन, तो नेक्स्ट गाड़ी आती है यहाँ पर मारुति की सिलेरियो। जी हाँ, सिलेरियो काफ़ी मिडिल क्लास के लिए काफ़ी डिमांडिंग गाड़ी है सिलेरियो भी, ठीक है। पाँच लाख पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर के छः लाख चौरानवे हज़ार रुपये इसका एक्सशोरूम दिल्ली रेट है। और वहीं पर जो है ये भी पैंतीस का माइलेज देती है सीएनजी के अंदर, पैंतीस का माइलेज देती है, नौ सौ निन्यानवे सीसी का इसका इंजन है और फाइव सीटर गाड़ी है। इसके अंदर एक ही वेरिएंट आता है और ये है वी एक्स आई मॉडल, ठीक है, वी एक्स आई मॉडल के अंदर आती है और एक हज़ार सीसी का इंजन है। तो ये वाली गाड़ी भी काफ़ी डिमांडिंग है, अलग अलग मल्टी कलर्स में आ गया है और काफ़ी ज़बरदस्त गाड़ी है, ठीक है। और इस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है सिलेरियो पे, इस पर स्टार्ट स्टॉप का अलग से बटन आ गया है और ये काफ़ी मतलब काफ़ी सारे फीचर्स चेंज करती है। वीडियो मेरे चैनल पे है, मिल जाएगा आपको, ठीक है। वहीं पर बात कर लेते हैं ऑल्टो 800 की। जी हाँ फ्रेंड्स, मारुति ऑल्टो 800 सीएनजी में आ चुकी हैं। ये भी तीन लाख पच्चीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम से स्टार्ट होके चार लाख पचानवे हज़ार रुपये के बीच में आती है। दिल्ली एक्स शोरूम की रेट है। इसके अंदर आरटीओ इंश्योरेंस जोड़ लेंगे आप तो आप जो है इस गाड़ी को अपने सिटी के अंदर, अपने राज्य के अंदर थोड़े से डिफरेंस के साथ में पा सकते हैं। जिस भी गाड़ी का आपको ऑन रोड प्राइस चाहिए आप मुझे कमेंट करें, मैं उसका कमेंट के अंदर आपको जवाब दे दूंगा। क्योंकि सभी गाड़ियों का अगर ऑन रोड बताऊंगा तो अलग अलग स्टेट का है, कोई बोलेगा हैदराबाद का, कोई बोलेगा गुजरात का, कोई बोलेगा जयपुर का, कोई बोलेगा दिल्ली का, तो मैं सभी का अभी जवाब नहीं दे पाऊंगा। आप मुझे कमेंट करना तो मैं सबका आपको जवाब दे पाऊंगा। तो ऑल्टो 800 जो है ये सीएनजी के अंदर बात करें इसका तो दो मॉडल में आती है सीएनजी के अंदर। पहला है ऑप्शनल एस दूसरा है एस सी ओनली, ठीक है। प्राइस वही है, उसी के बीच में आएगी और माइलेज भी सेम है और इसके फीचर्स में थोड़ा चेंजेज आएगा, इंटीरियर के अंदर थोड़ा चेंज आएगा, ठीक है। और ये गाड़ी आपको पता है सात सौ छियानवे सीसी यानी कि लगभग आठ सौ सीसी के अंदर इंजन में आती है। फोर सीटर बोला जाता है इस गाड़ी को, बाकी अपन फाइव सीटर में काम लेते हैं क्योंकि हम तो देसी लोग हैं, पाँच जने तो जाएंगे गाड़ी के अंदर, ठीक है। तो आराम से अगर फोर एडल्ट और एक चाइल्ड बिठाएं तो आराम से चार लोग प्लस एक चाइल्ड के हिसाब से ऑल्टो एट हंड्रेड बेस्ट है। फोर सीटर ही बोलूंगा मैं अगर कंफर्ट के हिसाब से जाते हो आप, बाकी ऐसे घुसने को तो छः सात जने भी घुस सकते हो आप, ठीक है। वहीं पर नेक्स्ट गाड़ी की बात कर लेते हैं अपन। यहाँ पर जो एक और गाड़ी है मारुति की एस्प्रेसो।
एस्प्रेसो जब से आई थी काफ़ी अच्छी गाड़ी चली है और आने वाले टाइम में भी इसकी डिमांड रहती है, क्योंकि एक अलग से एक स्पोर्ट्स सा छोटा सा और क्यूट सी गाड़ी बनाई गई है जो कि आप उसको प्रीफर कर सकते हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा सबके लिए, क्योंकि देखो हर का टेस्ट अलग होता है, हर को अलग मॉडल पसंद होती है, हर चीज़ अलग पसंद होती है, क्योंकि सबका माइंडसेट और सबका फेस अलग अलग है, तो सबको अलग अलग चीज़ें पसंद आने वाली है। कोई भी किसी की ज़बरदस्ती नहीं होती है, आप अपनी मर्जी से ले सकते हैं। तो यहाँ पर मारुति एस्प्रेसो जो है तीन लाख पिचासी हज़ार रुपये से लेकर के पाँच लाख छप्पन हज़ार रुपये के बीच में इसकी प्राइस है। दिल्ली एक्स शोरूम की बात करेंगे, आरटीओ इंश्योरेंस जोड़ के थोड़ा सा डिफरेंस के साथ में आपको मिलेगी। इसका माइलेज इकतीस का मिल जाता है एक किलो सीएनजी के अंदर, ठीक है। उन्नीस सौ अट्ठानवे सीसी का यहाँ पर इंजन मिल जाता है, उन्नीस सौ अट्ठानवे यानी एक लीटर, एक, एक लीटर का सिलेंडर है बिल्कुल। और वहीं पर जो है फोर सीटर गाड़ी है, ये भी वही ऑल्टो की जैसा सेम पीछे की सीट पे दो एडल्ट एक चाइल्ड बैठ सकता है, या फिर हेल्दी से दो लोग और दो आगे ईजिली बैठ सकते हैं। छोटी गाड़ी है, बैठने को पाँच छः भी बैठ सकते हो, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन जो एक्चुअल होना चाहिए कंफर्ट वो फोर एडल्ट के हिसाब से, वन चाइल्ड के हिसाब से, ठीक है। ये गाड़ी जो है इकतीस का माइलेज दे देती है आपको, और ये वाली जो है चार मॉडल के अंदर मिलती है आपको। यहाँ पर मैं बताऊंगा कैसे, V X I, V X I optional के अंदर मिल जाती है, V X I C N G मिल जाती है, एल एक्स आई ऑप्शनल और L X I C N G, ठीक है। मतलब एल एक्स आई और वी एक्स आई दो मॉडल है, इनके दो मॉडल और कर दिया ऑप्शनल जोड़ के, तो चार मॉडल के अंदर ये मिल जाती है। थोड़ा थोड़ा प्राइस के अंदर डिफरेंस रहेगा। बाकी ये गाड़ी भी एक हज़ार सीसी के अंदर है, तो पिकअप और माइलेज ज़बरदस्त है इस गाड़ी का भी, इसको भी आप प्रीफर कर सकते हैं, ठीक है। वहीं पर अगर बात करें अपन तो मारुति की एक और गाड़ी मिल जाती है, मारुति इको, जिसको लोग आउट ऑफ सिटी में बहुत अच्छे से काम में लेते हैं। एक वैन टाइप में गाड़ी है वीको इको, आपने देखी होगी, जिसकी सीट जो है एडजस्टेबल रहती है, सीट बाहर भी निकल जाती है, अंदर भी निकल जाती है। किसान हो गए या आउट ऑफ सिटी हो गए, काफ़ी अच्छी इस गाड़ी को प्रीफर कर रहे हैं। लुकिंग में थोड़ा सा लगभग वैगनार जैसी बॉडी है, लेकिन लुकिंग थोड़ी सी डिफरेंस है, ठीक है। तो ये गाड़ी जो है चार लाख तिरपन हज़ार रुपये से लेकर के पाँच लाख अट्ठासी हज़ार के बीच में आ जाती है, ठीक है। एक्स शोरूम दिल्ली की बात करूंगा, वहीं पर ये बीस पॉइंट अट्ठासी यानी कि इक्कीस का माइलेज दे देती है एक किलो सीएनजी के अंदर। ग्यारह सौ छियानवे का मतलब बारह सौ सीसी लगभग का, और फाइव सीटर बोल रखा है इसके अंदर, क्योंकि दो ड्राइवर पीछे एक सीट होती है, तो लोग क्या सीट हटा के इसको मॉडिफाई भी कर लेते हैं, अंदर डबल सीट लगा लेते हैं, या फिर इस तरह से, या फिर स्कूल वैन के अंदर इसको यूज ले लेते हैं। तो ये बारह सौ सीसी है, क्योंकि एज ए पिकअप भी यूज करते हैं इसको कमर्शियल यूज में, क्योंकि जैसे किसान लोग लेते हैं तो उसके अंदर सब्जियाँ वगैरह भर के मंडी छोड़ने के काम में इस तरह से ले लेते हैं, और बाकी स्कूल पिकअप में, स्कूल के लिए जो लोग लगाते हैं इसको, तो उसके अंदर सीटिंग अलग से कर देते हैं, आमने सामने दो सीट कर देते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे बैठ सकें। इस वजह से इस गाड़ी का जो माइलेज है वो कम है और इसकी पिकअप ज़्यादा है, क्योंकि बारह सौ सीसी का इंजन है। तो लोडिंग के हिसाब से ये गाड़ी भी बेस्ट आती है, मारुति इको, ठीक है। लोग इसको यूज करते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो ये एक ही वेरिएंट है इसके अंदर, और C N G Eeco, C N G five seater एक ही वेरिएंट है इसके अंदर, ठीक है। एसी आएगा उसके अंदर। वहीं पर आप बात कर लेते हैं अपन टाटा की। तो टाटा की कौन कौन सी गाड़ियाँ, टाटा की यहाँ पर टाटा टियागो है और टाटा की टिगोर है, दो गाड़ियाँ हैं यहाँ पर टाटा की, जो कि आपको मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर लेके चलता हूँ। सबसे पहले मैं टाटा की कौन सी गाड़ी है, टाटा टियागो की बात करते हैं। टाटा टियागो के अंदर बात करें तो पाँच लाख बाईस हज़ार रुपये से लेकर के सात लाख सड़सठ हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली के अंदर मिलती है ये। इसके अंदर आरटीओ इंश्योरेंस जोड़ लीजिए, और अगर आपको ऑन रोड प्राइस चाहिए तो आप मुझे कमेंट करें, ठीक है। तो इसका जो माइलेज है वो सत्ताईस का, मतलब छब्बीस पॉइंट उनचास के एम के जी का माइलेज है, एक किलो CNG में ये सत्ताईस के लगभग का माइलेज देगी और बारह सौ सीसी इंजन है इसका। अगर ये ग्यारह सीसी मतलब हज़ार सीसी होता तो आराम से तीस बत्तीस का देती, जैसा कि मारुति की गाड़ियाँ देती है। लेकिन बारह सौ सीसी इंजन होने के बाद में प्लस टाटा की गाड़ी है तो बिल्ड क्वालिटी थोड़ी अच्छी है और थोड़ी सी वेट में आती है, इसलिए इसका माइलेज थोड़ा सा वैसे भी घट सकता है। ठीक है, फाइव सीटर गाड़ी है और ये पाँच वेरियंट के अंदर आती है। टाटा एक ऐसी कंपनी है जो अपने हर एक हर एक वेरिएंट के अंदर आपको सीएनजी अवेलेबल कराती है। यही टाटा की खास बात है। जबकि सुजुकी के अंदर आपने देखा होगा कुछ कुछ मॉडल फिक्स कर रखे हैं, किसी का एल एक्स आई, किसी का वी एक्स आई, किसी का ऑप्शनल, इस तरह से। लेकिन टाटा सभी मॉडल्स में आपको सीएनजी अवेलेबल करा देगा। तो इसके पांचों मॉडल की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर देखिए एक्स जेड प्लस है ड्यूल टोन के अंदर, आ, ये आपको मिल जाता है सीएनजी के अंदर। वहीं पर x Z plus C N G मिल जाती है, x T C N G model मिल जाता है, एक्स एम मॉडल भी सीएनजी में मिल जाएगा आपको और एक्स ई मॉडल भी आपको सीएनजी में मिल जाएगा इसका। ठीक है, तो इसके पांच मॉडल हैं जो कि सीएनजी में आप ले सकते हैं। तो बिल्कुल इस गाड़ी को भी आप प्रीफर कर सकते हैं। वहीं पर इसकी एक और गाड़ी मिल जाती है टाटा की, वो मैं आपको लेके चलता हूँ टाटा टिगोर। जी हाँ फ्रेंड्स, टाटा टिगोर भी, भी आप ले सकते हो, क्योंकि टाटा टिगोर भी जो है यहाँ पर बारह सीसी में अवेलेबल है, फाइव सीटिंग गाड़ी है। पाँच लाख बयासी हज़ार रुपये से लेकर के आठ लाख चौवालीस हज़ार रुपये इसका एक्सशोरूम प्राइस है और फाइव सीटर है। और इसका जो माइलेज की बात करेंगे तो माइलेज जो है इसका वही उतना ही है, पच्चीस छब्बीस के आसपास माइलेज है, ज़्यादा इसका माइलेज है नहीं। ठीक है, लेकिन ये तीन वेरियंट में आपको मिल जाती है यहाँ पर। X Z plus dual tone roof के अंदर मिल जाती है, दूसरा एक्स जेड प्लस और एक्स जेड CNG, तीन मॉडल के अंदर मिल जाती है ये। और इसकी प्राइस जो है पाँच लाख बयासी हज़ार रुपये से लेकर के और आठ लाख चौवालीस हज़ार रुपये के बीच में मिल जाती है। इसमें इंश्योरेंस और आरटीओ जोड़ लेंगे तो उसके बाद में ऑन रोड प्राइस आ जाएगी, लेकिन आरटीओ आपके स्टेट आपके ज़िले के हिसाब से लगता है, तो इस वजह से आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपको ऑन रोड प्राइस बता पाऊंगा। ठीक है, वहीं पर आप बात करते हैं हुंडई की गाड़ियाँ कौन कौन सी है जो कि सीएनजी में अवेलेबल है, क्योंकि मारुति की गाड़ियाँ तो सबने सुनी है, टाटा की आई है तो उसने भी ढोल बजाया है, सबको पता है। हुंडई की कौन कौन सी गाड़ियाँ वो भी मैं आज आपको बता देता हूँ कि हुंडई की गाड़ी आ रही है यहाँ पे ओरा, ओरा मॉडिफाई की गाड़ी आई थी, पहले वाली ओरा में और इस वाली ओरा में थोड़ा सा डिफरेंस था। और ये जो गाड़ी है ये सीएनजी में अवेलेबल करा दी गई है। ठीक है, तो इसका जो एक्स शोरूम दिल्ली की प्राइस है पाँच लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से लेकर के नौ लाख सैंतीस हज़ार रुपये के बीच में आती है। और इसका माइलेज जो है अट्ठाईस के एम के जी का माइलेज है, अट्ठाईस एक एक किलो CNG में ये अट्ठाईस का माइलेज देगी। ग्यारह सौ सत्तानवे यानी कि बारह सौ सीसी का इंजन है, फाइव सीटर गाड़ी है बिल्कुल। ठीक है, ये एक ही वेरियंट में मिलती है आपको। इसका मॉडल बता देता हूँ, ओरा एस CNG के अंदर मिलेगी, ये एक ही मॉडल इसका अवेलेबल। ठीक है, अट्ठाईस का माइलेज है। तो ये वाली गाड़ी भी आप दे सकते हैं, प्रीफर कर सकते हैं, क्योंकि एक अच्छी लुकिंग अच्छी है, काफ़ी ज़बरदस्त है और क्यूट सी गाड़ी है एक, बिल्कुल आपको सिंपल सी एक बेस्ट गाड़ी लगेगी अगर आप हुंडई की पसंद करते हैं तो। वहीं पर हुंडई की एक और गाड़ी आ जाती है सेंट्रो। सेंट्रो को बहुत सारे लोगों ने पसंद किया था इस गाड़ी को, क्योंकि एक अच्छे बजट में बेस्ट गाड़ी मिली थी लोगों को, क्योंकि इसका इंजन जो है ना वो एक हज़ार छियासी लगभग ग्यारह सौ सीसी का इंजन था और माइलेज बहुत ज़बरदस्त है इसका। पेट्रोल में भी काफ़ी लोगों ने पसंद की थी, लुकिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त है इसकी, क्योंकि दूसरी गाड़ियों को टक्कर देती है, जैसे स्विफ्ट हो गई है और दूसरी गाड़ियाँ हो गई, उन सबको टक्कर देती है ये। ठीक है, तो इसकी अगर बात करें अपन तो एक हज़ार छियासी सीसी का इंजन है, यानी ग्यारह सौ सीसी का इंजन है। तीस पॉइंट अड़तालीस के के एम के जी का माइलेज देती है, यानी इकतीस का माइलेज देती है एक किलो सीएनजी के अंदर, इसीलिए लोग ज़्यादा सेंट्रो पसंद कर रहे हैं। और फाइव सीटर गाड़ी है ये, और इसके वेरिएंट दो आते हैं यहाँ पर, आ, एक आता है इसके अंदर स्पोर्ट्स सीएनजी और दूसरा आता है मैग्ना सीएनजी, ठीक है। मैग्ना और स्पोर्ट्स दो मॉडल है जो कि आपको सीएनजी में अवेलेबल हो जाएंगे। इसकी प्राइस चार लाख छियासी हज़ार रुपये से लेकर के छः लाख चौवालीस हज़ार के बीच में आएगी। बिल्कुल बजट में एक अच्छी गाड़ी आप ले सकते हैं, ग्यारह सौ सीसी की गाड़ी, ठीक है। बिल्ड क्वालिटी बेटर आती है, आपको पता है हुंडई की गाड़ी है और इंटीरियर अच्छा आता है और आपको सर्विस का पता ही है, सब कुछ ऑन एन एवरेज बेस्ट रहता है हुंडई की गाड़ियों का, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं हुंडई की एक और गाड़ी है आई टेन नियोस। जी हाँ फ्रेंड्स, ये भी सीएनजी में अवेलेबल हो गई है और ये दो मॉडल में आती है बिल्कुल। यहाँ पर आपको बता दूं दोनों मॉडल इसका स्पोर्ट्स सीएनजी और मैग्ना दोनों दो मॉडल है। जैसे सेंट्रो में था स्पोर्ट्स और सीएन मैग्ना, इसमें भी स्पोर्ट्स और मैग्ना दोनों है। इसके एक्स शोरूम की बात करें अपन तो पाँच लाख उनतीस हज़ार रुपये से लेकर के आठ लाख इक्यावन हज़ार रुपये एक्स शोरूम दिल्ली की प्राइस है। अगर आपको आपकी सिटी का आपके घर पर जो गाड़ी आ सकती है ऑन रोड प्राइस, उसके लिए आप मुझे कमेंट करें, मैं उसका आपको ऑन रोड प्राइस बताऊँगा, ठीक है। और ये जो ग्यारह सौ सत्तानवे सी का यानी कि बारह सौ सी का इंजन है यहाँ पर, सेंट्रो एक हज़ार सी सी, ग्यारह सौ सी सी की थी और न्यू आई टेन नियोस बारह सौ सी सी का है। फाइव सीटर गाड़ी है और इसका भी माइलेज वही मिल जाता है आपको जैसे सेंट्रो का था, ठीक है। और ये दो वेरिएंट में आती है, तो बिल्कुल इस गाड़ी को भी ले सकते हैं, एक बजट के अंदर अच्छी गाड़ी है बिल्कुल, क्योंकि इसका पेट्रोल वेरिएंट है वो आपको पता है छः लाख से ऊपर जाता है बिल्कुल। तो ये वाला भी अगर इसके अंदर अपन ऑन रोड प्राइस में अगर आप आरटीओ और इंश्योरेंस जोड़ोगे तो बिल्कुल ये भी थोड़ा सा कॉस्टली जाएगा। पाँच उनतीस से आठ इक्यावन के बीच में आती है। इसकी एक और गाड़ी मिल जाती है हुंडई की एक्सेंट प्राइम। जी फ्रेंड्स, एक्सेंट को वापस से सीएनजी के अंदर निकाल दिया गया, मतलब एक्सेंट चलती थी, इसको अब सीएनजी में भी निकाल दिया गया है। छः लाख चालीस हज़ार रुपये से लेकर के सात लाख उनतीस हज़ार रुपये के बीच में आती है। प्रीमियम गाड़ी है, काफ़ी लोगों ने पहले भी पसंद किया था इसको, अभी भी लोग पसंद करेंगे क्योंकि प्रीमियम के अंदर आती है और दूसरी गाड़ियों को टक्कर देती है इस वाले सेगमेंट के अंदर। ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का इंजन है यहाँ पर, फाइव सीटिंग गाड़ी है, ठीक है। ये दो वेरिएंट के अंदर मिल जाती है आपको यहाँ पर। इसका भी इसका दो वेरिएंट है, T plus M C N G और T plus C N G, दो है, T plus C N G, T plus M C N G, दो मॉडल मिल जाते हैं यहाँ पर। तो इस वाली गाड़ी को भी आप प्रीफर कर सकते हैं। वहीं पर अगर कमर्शियल के पर्पज से देखिए तो यहाँ पर तीन मॉडल और मिल जाते हैं आपको। पहला मैं बताऊंगा महिंद्रा का बोलेरो मैक्सी ट्रक प्लस, ये सात लाख अड़तीस हज़ार रुपये से लेकर के सात लाख छियासी, मतलब एक ही वेरिएंट है इसका, जो कि ये maxi truck plus C N G मिल जाता है। तो ये जो है पच्चीस सौ तेईस सीसी का मिल जाता है, काफ़ी ज़बरदस्त पिकअप है इसका। टू सीटिंग रहता है पीछे लगेज के लिए जो भी पिकअप टाइप में रहता है, तो ये वाला सीएनजी मिल जाएगा आपको, पच्चीस सौ सीसी का है इंजन, काफ़ी अच्छे पिकअप है इसकी। तो ये आराम से आपको सात लाख अड़तीस से सात लाख छिहत्तर, तो इसका एक्सशोरूम है। और इसका ऑन रोड प्राइस मैं बता देता हूँ आपको दिल्ली के अंदर, क्योंकि ये एक ही मॉडल है इसके अंदर। सात लाख अड़तीस हज़ार रुपये इसका एक्सशोरूम है, इसके अंदर छियासठ हज़ार चार सौ बीस रुपये जो है आर टी ओ है और सत्तावन हज़ार रुपये इंश्योरेंस है। इस तरह से आठ लाख इकसठ हज़ार रुपये में आपको Mahindra M maxi truck plus मिल जाता है सीएनजी के अंदर, ठीक है। दिल्ली की प्राइस बताइए मैंने आपको। एक गाड़ी और आ जाती है मारुति सुपर कैरी। जी हाँ फ्रेंड्स, मारुति सुपर कैरी चार लाख तिरसठ हज़ार रुपये से लेकर के पाँच लाख तिरासी हज़ार रुपये के बीच में है इसका। ग्यारह सौ अट्ठानवे यानी बारह सौ सीसी का एक छोटा सा मिनी आता है बिल्कुल, जिसके अंदर पिकअप अपने फ्रीज वगैरह मंगवाते हैं तो दुकान वाले जो यूज करते हैं वो भी सीएनजी में मिल गया है बिल्कुल। तो इसका भी एक ही वेरिएंट आता है बिल्कुल। यहाँ पर Maruti super carry S T D standard model है सीएनजी का, ठीक है। तो ये भी आप ले सकते हैं, बारह सीसी का इंजन है। वहीं पर एक और गाड़ी मिल जाती है मारुति की इको कार्गो। ये अपन जो इको मैंने बोला था, एक स्कूल बस, स्कूल वैन या फिर जो आउट ऑफ सिटी यूज करते हैं लोग एज ए पैसेंजर और एज ए आप कमर्शियल जो भी है, उसी का एक कार्गो है जिसको आपने देखा होगा पोस्टमैन या फिर कुछ लोग उसमें पीछे का जो है पूरा पैक रहता है। ये जो गाड़ी दिख रही है आपको इस हिसाब से देख लीजिए, चार लाख अड़सठ हज़ार रुपये से लेकर के छः लाख पाँच हज़ार रुपये के बीच में आती है। ग्यारह सौ छियानवे सीसी यानी कि लगभग बारह सौ सीसी का इंजन मिल जाता है। इसका एक ही वेरिएंट मिलेगा आपको स्टैंडर्ड वाला, ये भी सीएनजी मिल जाएगा। तो इस तरह से मैंने आपको जो है करीबन सत्रह अठारह गाड़ियाँ बताई हैं जो कि सीएनजी के अंदर अपने India में ही मौजूद है। महिंद्रा की हो गई है, टाटा की हो गई है, हुंडई की हो गई है और अपने मारुति की हो गई है, मारुति सुजुकी की। तो सारी गाड़ियाँ आपको सीएनजी में मिल जाती है। नेक्सा की अभी सीएनजी में कोई भी गाड़ी नहीं आ रही है और बाकी गाड़ियां जो है अभी प्रोसेस में है, वो इलेक्ट्रिक प्लस सीएनजी देखते हैं किस तरह से निकालती हैं। तो इन सभी के, इन सभी गाड़ियों के अगर आपको ऑन रोड प्राइस चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, जिस भी गाड़ी का चाहिए, जिस सिटी का चाहिए, तो आप मुझे गाड़ी और सिटी लिख के भेजें, मैं उसका ऑन रोड प्राइस आपको कमेंट करके बता दूंगा। तो मिलते हैं नए वीडियो के अंदर।